ओम नमः शिवाय। वैल्यू एजुकेशन के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर एट और उसका उत्तर हम पढ़ रहे थे। इसके पहले दो वीडियो में भी हमने इसी प्रश्न का उत्तर पढ़ा था। आज हम इसी उत्तर के अंतिम भाग की तरफ बढ़ते हैं, जहां पर अम्मा समर्पण के बारे में बता रही हैं। अम्मा कहती हैं कि यदि हम कोई भी काम समर्पण की भावना से ही करेंगे तो ही हमें उस काम में लाभ मिल सकता है, सफलता मिल सकती है। बिना समर्पण की भावना के किसी भी कार्य में सफलता मिलना आसान नहीं होता। अम्मा कहती हैं कि बहुत से लोग समर्पण का मतलब यह मानते हैं कि भगवान को कुछ देने के फलस्वरूप ही हमें भगवान से वापस वापस कुछ मिलेगा, लेकिन समर्पण को इस तरह से नहीं देखना चाहिए। वर्तमान में हम अभी भी भौतिक और बौद्धिक स्तर पर हैं। यह मेरा शरीर है, मैं इनका पुत्र या पुत्री हूँ, या मेरा नाम ये है। ये विशेषताएं जो मैं यानी अहंकार से संबंधित हैं, हम मनुष्य को छोड़नी होंगी, तभी हमें समर्पण की भावना का हमारे अंदर विकास होगा। अहम या अहंकार ही केवल ऐसी चीज़ है जिसे हम मनुष्यों ने ही बनाया है और यह ही है जिसे हमें छोड़ना भी है। हमें अपने अहंकार को भगवान को समर्पित करना होगा। जब हम अपने अहंकार का समर्पण करते हैं तब सिर्फ वो रह जाता है, वो यानी ईश्वर ने जिस चीज़ को बनाया है, तब हम उसके होंठों की बांसुरी या उसकी शंख की आवाज़ बन जाते हैं। इस प्रकार के स्तर की बृहत्ता के लिए हमें अपने मस्तिष्क की सीमाओं, जो कि हमारे दिमाग की उपज है, उससे हमें छुटकारा पाना होगा। एक बार जब हम मैं और मेरा का यानी हम अपने अहंकार का त्याग कर देते हैं, तब हम सिर्फ एक साधारण व्यक्ति नहीं रह जाते, तब केवल वह रह जाता है, यानी वह ईश्वर ही रह जाता है जो सबको अपने भीतर समाहित किए है। कोई बीज अगर किसी चट्टान पर फेंक दिया जाए तो वह अंकुरित नहीं होगा। इसके लिए क्या करना होगा? उस बीज को मिट्टी में बोना पड़ेगा। ठीक इसी प्रकार यदि अपने कार्यों और प्रयासों का लाभ उठाना चाहते हैं हम, तो हमें अपने अंदर के अहंकार से, घमंड से छुटकारा पाना होगा।
हमें समर्पण की भावना का विकास करना होगा, तब भगवान की कृपा से कुछ भी संभव है। अम्मा फिर कहती हैं कि हमें अपने मस्तिष्क को भगवान को समर्पित करना चाहिए। क्या हमें अपना मस्तिष्क निकाल कर समर्पित करना चाहिए? नहीं, बल्कि हमें क्या करना चाहिए कि हमारा मस्तिष्क जिन चीज़ों में आसक्त है, जिनसे वो बहुत जुड़ा हुआ है, हमें उन चीज़ों को ईश्वर को समर्पित करना होगा। यह मस्तिष्क के समर्पण के समान ही है, ऐसा अम्मा का कहना है। कुछ लोग खीर खाने के शौकीन होते हैं, इसलिए खीर भगवान को अर्पित की जाती है और बाद में जब इस खीर को प्रसाद के रूप में गरीब बच्चों में वितरित किया जाता है तो यह एक और नेक उद्देश्य की पूर्ति करता है। हम क्या कर रहे हैं कि अम्मा के कहने का तात्पर्य है कि जब हम उस खीर को किसी गरीब बच्चे को खिलाते हैं तो उसका पेट भरता है, उसकी आत्मा तृप्त होती है और यह समर्पण का एक बहुत अच्छा तरीका है। दूसरा उदाहरण देते हुए अम्मा कहती हैं कि मस्तिष्क पैसे का भी आसक्त होता है, धन से हमें बहुत मोह होता है, इसलिए भगवान को हम पैसा अर्पण करते हैं। जब हम मंदिर में जाते हैं तो हम भगवान को चढ़ावा चढ़ाते हैं जिसमें हम पैसा उन्हें चढ़ाते हैं ताकि इस आसक्ति के बंधन से, इस मोह के बंधन से हम छुटकारा पा सकें। पैसा चढ़ाने का उद्देश्य क्या है? हमारे मन में, हमारे मस्तिष्क में जो एक मोह की भावना है पैसे से जुड़ी हुई, उस भावना को, उस लालच को ख़त्म किया जा सके। फिर उदाहरण देते हुए अम्मा कहती हैं कि मंदिर में हम ईश्वर को, भगवान को फूल चढ़ाते हैं, फूल अर्पित करते हैं, परंतु वास्तव में मंदिर में हमें अपने हृदय की भावनाओं को पुष्प के रूप में अर्पित करना चाहिए। बच्चों, तुमने देखा होगा कि जब भी हम पुष्प समर्पित करते हैं ईश्वर को, तो हम उस पुष्प को सबसे पहले अपने हाथों में लेते हैं, फिर उसे अपने हृदय से लगाते हैं और तत्पश्चात हम उसको ईश्वर को समर्पित करते हैं। तो ऐसा करने के पीछे यही उद्देश्य है।
हृदय को भगवान को अर्पित करना ही सच्ची श्रद्धा है और पुष्प अर्पित करना इसी श्रद्धा का प्रतीक है। मुझे यह दो, वह दो की कामनाओं की अपेक्षा हमें भगवान की दैवीय विशेषताओं जैसे प्रेम, दया और आंतरिक शांति की भी इच्छा करनी चाहिए। मंत्र पढ़ना, अच्छे काम करना और भगवान की कृपा के लिए प्रार्थना करना चाहिए। अम्मा कहती हैं कि भगवान हमें वो सब कुछ देंगे जिसकी हमें आवश्यकता है। किसी विशेष चीज़ को मांगने की आवश्यकता हमें ईश्वर से नहीं है। बस आवश्यकता इस बात की है कि जब हम ईश्वर की पूजा करते हैं तो वो पूजा हमें पूरी श्रद्धा के साथ करनी चाहिए। ईश्वर को हमारी सभी इच्छाओं की जानकारी है। हमें यह नहीं समझना चाहिए कि यदि हम ईश्वर को बताएँगे कि हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए, तभी उन्हें ज्ञात होगा। नहीं, ऐसा नहीं होता है। ईश्वर सर्वव्यापी है, ज्ञानी है, उसे कुछ भी हमें बताने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि उसे सब कुछ हमारे बारे में पता है कि हमें कब क्या चाहिए। हमें डॉक्टर को या वकील को सब कुछ बताने की आवश्यकता पड़ती है। क्यों? क्योंकि वो एक इंसान है, उसे हमारे बारे में सब कुछ पता नहीं होता है और हमें उन्हें बताने की ज़रूरत होती है ताकि वो हमारे मामले की को अच्छी तरह से समझें और उस पर बहस कर पाएँ। या एक डॉक्टर को हम अपनी सारी बातें क्यों बताते हैं? ताकि वो हमारी बीमारी को ठीक तरह से समझ करके उसी के हिसाब से हमें दवा दें। परंतु हमें ईश्वर को ऐसा बताने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि वो सर्वव्यापी हैं, वह सर्वज्ञ है। फिर भी जब हम दुखी हों तब उनके समक्ष अपने हृदय की बातों को कह देना कोई बुरी बात नहीं है, परंतु हमें यह समझना होगा कि यह केवल प्रारंभ मात्र है। धीरे-धीरे हमें भगवान को बिना किसी स्वार्थ के या बिना किसी अपेक्षा के हमें उनकी उपासना करनी सीखनी होगी। उसके बाद जब हम पूजा करेंगे तब हम उनके प्रति प्रेम और श्रद्धा के नाते करेंगे। जब हमारी उपासना का उद्देश्य मात्र प्रेम और श्रद्धा की प्राप्ति होगा, तब हमें वो सब कुछ प्राप्त होगा जिसकी हमें आवश्यकता है। हमें भौतिक रूप से लाभ मिलेगा और साथ ही साथ हमारा आध्यात्मिक उत्थान भी होगा।
हम केवल सच्ची, हम केवल सच्चे मन से और उत्कृष्ट प्रेम और समर्पण भाव से ही भगवान की महिमा समझ सकते हैं। हमें भगवान से एकात्म होने के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। इस प्रकार उनकी कृपा स्वयं ही हम पर प्रवाहित होने लगेगी और हम में दैवीय गुणों का विकास होगा। अम्मा कहती हैं कि मंदिर में जब हम जाते हैं भगवान की पूजा करने के लिए तो हमें अपने मस्तिष्क को पूरी तरह से भगवान पर ही केंद्रित करने की चेष्टा करनी चाहिए। और जब हम मंदिर की परिक्रमा करते हैं तो परिक्रमा करते समय हमें किसी न किसी मंत्र का उच्चारण करते हुए वो परिक्रमा पूरी करनी चाहिए। मंदिर में दर्शन के समय अपनी आँखें बंद करके भगवान को देखने का प्रयास करना चाहिए और फिर ध्यान केंद्रित करने का अभ्यास करना चाहिए। यद्यपि मंदिर में जाकर थोड़ी पूजा करना केवल काफ़ी नहीं है, हमें भगवान के ध्यान के लिए प्रतिदिन कुछ समय निकालना चाहिए। मंत्रों का उच्चारण जितनी बार हो सके उतनी बार करना चाहिए। ऐसा करने से हमें आध्यात्मिक शक्ति मिलती है। यदि हम नदी की विभिन्न धाराओं को एक धारा के रूप में एकत्रित कर पाएँ तो यह बहुत शक्तिशाली धारा प्रवाह धारा प्रवाह बन जाएगी। जैसे उदाहरण के तौर पर हम देख सकते हैं कि यदि हम पाँच लकड़ियों को अलग अलग रखें तो वो कमज़ोर होती हैं, परंतु जब हम उनको एक साथ कर दें तो वो बहुत ही शक्तिशाली बन जाती हैं। उसी तरह से यहाँ पर अम्मा उदाहरण दे रही हैं कि यदि हम नदी की विभिन्न धाराओं को एक धारा के रूप में एकत्रित कर पाएँ तो वह बहुत ही शक्तिशाली धारा प्रवाह बन जाएगी। हम इससे लाभ भी उठा सकते हैं, इससे बिजली प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार हम अपनी मानसिक ऊर्जा विभिन्न प्रकार के विचारों में फंसा करके नष्ट कर देते हैं। तरह तरह के उल्टा सीधा सोचते हैं और हमारी जो मानसिक शक्ति है वो छिन्न भिन्न हो जाती है। परंतु इसे हम यदि किसी अच्छे विचार पर केंद्रित करें, कुछ अच्छा सोचें, तो वो बहुत शक्तिशाली हो जाता है। यदि साधारण मनुष्य बिजली के तार से जुड़े एक इकलौते प्रकाश बिंदु की तरह है तो वह व्यक्ति जो आध्यात्मिक उपासना करता है वह विद्युत ट्रांसफार्मर की तरह है, यानी वो बहुत शक्तिशाली होता है।
अम्मा कहती हैं कि हमें उपासना के मूल सिद्धांतों को समझना होगा। यह सोचने की अपेक्षा कि यहाँ तो अनेक देवी देवता हैं, हमें उनके, उन्हें एक ही भगवान के विभिन्न स्वरूप मानकर ईश्वर की हमें उपासना करनी चाहिए। आज बहुत से लोग मंदिर जाते हैं, परंतु इसमें संदेह है कि सभी में आध्यात्मिक विकास और समझ की जो गति है वह समान हो। और ऐसा इसलिए है क्योंकि ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है मंदिरों में जो हमारी सांस्कृतिक विरासत की व्याख्या कर सके। इसलिए लोग मंदिर को अपनी इच्छाओं की पूर्ति का एक साधन मात्र मानते हैं। अर्थात जब ईश्वर से अपनी किसी इच्छा को हमें पूर्ण कराना हो, तभी हम अपने लाभ के लिए ईश्वर के पास जाते हैं, बिना समर्पण की भावना के हम ईश्वर के पास जाते हैं। आजकल मंदिर जाने वाले लोग जब प्रार्थना के लिए अपनी आँख बंद करते हैं तो वो अपनी इच्छाओं को स्पष्ट रूप से अपने सामने देखते हैं। इसका प्रत्यक्ष उदाहरण हम इस तरह से समझ सकते हैं बच्चों कि जब एग्ज़ाम आते हैं तो तुम लोग ईश्वर की पूजा करते हो, और क्यों करते हो? हे भगवान मुझे पास कर दो तो तुम्हें इतने का प्रसाद चढ़ाऊंगा। तुमने क्या किया यहाँ पर? समर्पण की भावना से ईश्वर की उपासना नहीं की, बल्कि तुम्हारे मन में एक इच्छा पूर्ति की भावना थी कि अगर ईश्वर हमारी ये इच्छा पूरी करेंगे तो हम उनकी पूजा करेंगे। यहाँ पर तुमने ईश्वर की को समर्पण भावना से नहीं पूजा, बल्कि तुमने ईश्वर के साथ सौदा किया। अम्मा का आशय यह नहीं है कि हमारे अंदर कोई इच्छा होनी ही नहीं चाहिए, लेकिन अम्मा कहती हैं कि जब मस्तिष्क इच्छाओं से भरा रहेगा तब हम शांति का अनुभव नहीं कर पाएंगे। कुछ लोग मंदिर जाते हैं क्योंकि वे सोचते हैं कि अगर वे पूजा नहीं करेंगे तो उनके साथ कुछ अपशकुन हो जाएगा, कोई दुर्घटना घटित हो जाएगी। परंतु ऐसा नहीं है। भगवान हमारे रक्षक हैं, वे हमेशा हमारी रक्षा करते हैं। और जब हम ईश्वर की उपासना करते हैं तो हमें इस प्रकार के जो भय है, जो हमारे मन में बैठा हुआ है कि हमारे साथ कोई दुर्घटना हो जाएगी, कोई अपशकुन हो जाएगा, इस भय से हमें पूर्ण रूप से मुक्ति मिलती है। आज मंदिर पूजा केवल एक दूसरे को देखकर लोग कर रहे हैं, पूजा इसके सिद्धांतों को समझकर नहीं की जा रही। पुत्र पिता के साथ मंदिर जाता है, पिता मंदिर की परिक्रमा करता है, वहां जाकर के पुत्र भी देख करके वैसा ही करता है। वह अपने पिता की नकल करता है, जो भी उसके पिता करते हैं वह वही करता है। और वही बच्चा जब बड़ा होता है और वह अपने बेटे को मंदिर लेके जाता है और फिर वो पहले की ही प्रक्रिया जो दोहराता है परिक्रमा की, परंतु अगर उस, उससे ये पूछा जाए कि वो परिक्रमा क्यों कर रहा है तो उसके पास इस बात का कोई जवाब नहीं होता है। और आजकल मंदिर में पूजा में निहित सिद्धांतों की व्याख्या करने के लिए भी कोई व्यवस्था नहीं होती। अम्मा यहाँ पर इस बात को एक कहानी के माध्यम से बता रही हैं। अम्मा कहती हैं कि एक आदमी अपने पैतृक मंदिर में, पारिवारिक मंदिर में रोज पूजा करता था। एक दिन उसने जैसे ही पूजा की सारी तैयारी की और पूजा का प्रारंभ किया, एक बिल्ली आई और उसने पूजा में ईश्वर को अर्पण करने के लिए जो दूध रखा गया था वह उस दूध को पी गई। फिर अगले दिन उस व्यक्ति ने क्या किया कि जब उसने पूजा की तैयारी की तो पूजा की तैयारी करते समय ही उसने क्या किया कि बिल्ली को टोकरी के अंदर बंद कर दिया। और जब अगले दिन बंद करने के बाद उसने क्या किया कि जब उसकी पूजा समाप्त हुई तब उसने उस बिल्ली को आज़ाद कर दिया। इस तरह से उसने ये एक आदत बना ली और पूजा के पहले वो क्या करता, प्रतिदिन वो बिल्ली को टोकरी के अंदर बंद कर देता और जैसे ही पूजा समाप्त होती वो उसे आज़ाद कर देता। वर्षों तक यही क्रम चलता रहा और उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई। जब उसकी मृत्यु हो गई और उसके मृत्यु के बाद उसके बेटे ने परिवार की पूजा का दायित्व संभाला तो उसने क्या किया, उसने भी क्या किया, तुरंत वो पूजा की तैयारी किया और बिल्ली को पकड़ करके उसने क्या किया, टोकरी में बंद कर दिया। परंतु उसका पिता ऐसा क्यों करता था, उसने ये कारण जानने का प्रयास नहीं किया और वो प्रतिदिन बिल्ली को पकड़ता, टोकरी में बंद कर देता और जैसे ही पूजा समाप्त होती फिर वो उसे आज़ाद कर देता। एक दिन क्या हुआ कि वो जैसे ही पूजा के लिए तैयार हुआ उसने बिल्ली को ढूंढा, पर उस बिल्ली उसे मिली नहीं। जब उसने ढूंढा यहाँ वहाँ तो उसे पता चला कि बिल्ली मर गई। उसने क्या किया कि बिना समय गंवाए वो अपने पड़ोसी के यहाँ गया और उसकी बिल्ली पकड़ करके लाया और उसने क्या किया, उस बिल्ली को टोकरी के अंदर बंद कर दिया और उसके बाद फिर बैठ करके उसने पूजा किया। ये कोई नियम नहीं था। उसके पिता ने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि बिल्ली पूजा में विघ्न डाल रही थी, परंतु बेटे ने बचपन से यही देखा कि उसके पिता ने बिल्ली पूजा करने से पहले उसके पिता बिल्ली को पकड़ते और टोकरी में बंद कर देते। उसने सोचा कि ये शायद पूजा का एक नियम है। अगर वो उसी वक्त अपने पिता से पूछ लेता तो ये जो एक रूढ़िवादी परंपरा शुरू हो गई थी उसके परिवार में कि पूजा करते समय बिल्ली को टोकरी से ढक दो, ऐसा नहीं होता। परंतु उसने ऐसा नहीं किया। ना तो उसने अपने पिता से पूछा और ना ही बेटे ने, पिता ने अपने बेटे को बताया कि वो बिल्ली को इस तरह से क्यों बंद करता है टोकरी में।
उसने अपने पिता के अभ्यास को जारी रखा बिना इसके पीछे के कारणों को जाने ही। आज अम्मा कहती हैं कि ज़्यादातर लोग उस पिता और पुत्र की तरह ही हैं जो बिना किसी कारण जा, को जाने ही लोगों को देख करके सिर्फ वही दोहराते हैं जो लोग उनके समक्ष करते हैं। अम्मा कहती हैं कि हमारा चाहे जो भी धर्म हो, हम इसकी विधाओं के पीछे के कारण हम हमें इसकी विधाओं के पीछे के कारणों को समझना चाहिए। अर्थात हम किसी भी धर्म के हों, हमारे धर्म का जो भी नियम है पूजा अर्चना का, ईश्वर को प्राप्त करने का, ईश्वर की पूजा करने का, उस नियम, वो नियम क्यों बनाया गया है, हमें ये जानना चाहिए। अगर हम उस नियम को जान लेंगे तो इस तरह से जो बिल्ली को टोकरी के अंदर बंद करने वाली घटना थी, जिसे एक रूढ़िवादी परंपरा के रूप में वो पुत्र बाद में करने लगा, ऐसा नहीं होगा। गलत नियमों का हमें पता चल जाएगा यदि हम पूजा करने से पहले उसके कारणों को जानेंगे। अभी यही करने की आवश्यकता है, अम्मा हमें ऐसा कह रही हैं। अगर हम ऐसा करें तो ऐसे ऐसा कोई विधान जो कि निराधार है, जिसका कोई कारण नहीं है, वह ज़्यादा समय तक प्रचलन में नहीं रह पाएगा। अगर इसे अभी भी किया जाता है तो हमें सचेत होकर इसे हटाना चाहिए। मंदिरों में आध्यात्म को और मंदिरों से जुड़े जुड़े नियमों और सिद्धांतों की व्याख्या करने के लिए एक व्यवस्था होनी चाहिए। मंदिर लोगों में आध्यात्मिक चेतना के विकास का केंद्र होना चाहिए। इस प्रकार हम अपनी विरासत को पुनः प्राप्त कर सकते हैं। इस तरह से यह प्रश्न यहीं पर समाप्त होता है। आज के लिए बस इतना ही। ओम नमः शिवाय।